लेकिन है तो रहेंगे तो शेर की तरह से रहेंगे, बटखारा बन के नहीं।
रहेंगे तो शेर बन के, बटखारा बन के नहीं।
नहीं
आयोजन कर रहे हैं, कितना लोग आ रहे हैं?
इसमें कोई अंदाज नहीं है। पचास हजार आएगा कि एक लाख आएगा, इसका कोई मुझे अंदाज नहीं है। लेकिन
आप एक नौजवान युवा हैं वो AshutoshKumar, आप उनके पीछे इतना भाग रहे हैं। भूमिहार समाज के कई बड़े-बड़े नेता हैं।
हर पार्टी में मैं गया, लेकिन आज तक के कोई जगह नहीं देता है बैठने के लिए।
अभी हम समस्तीपुर में हैं और यहाँ भूमिहार ब्राह्मण मिलन समारोह का आयोजन किया गया है और हर साल की तरह इस बार भी किया जा रहा है, लेकिन पूरे बिहार में घूम-घूम करके भूमिहार ब्राह्मण समाज के लोग अपने जिले में इस तरह के बड़े-बड़े आयोजन करते रहते हैं। अब यहाँ समस्तीपुर का बारी है तो यहाँ पे जो इस आयोजन को इतना बड़ा सफल बनाने के लिए मेहनत कर रहे हैं, उनसे हम बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि भूमिहार ब्राह्मण समाज के लोग इतना बड़ा आयोजन करके क्या संदेश देना चाहते हैं। क्या नाम है आपका?
रंजीत कुमार ठाकुर।
ये भूमिहार ब्राह्मण मिलन समारोह जो कर रहे हैं, इतना बड़ा आयोजन, ये उद्देश्य क्या है आपका?
ये तो पहला नंबर है जो कि नव वर्ष के मिलन समारोह है, जो हम अपने जाति के लोगों के साथ एक बैठ कर के आपस में नव वर्ष का मुबारकबाद की बात होगा। उसके बाद हम ये दिखा रहे हैं कि अन्य कास्ट के, अन्य जाति के लोग के तरह हम लोग भी हैं। हम ऊपर दिखा रहे हैं कि भूमिहार ब्राह्मण को जो बांट दिया गया है पांच भागों में, सात भागों में, और अल्पसंख्यक श्री बाबू जिस समय थे उस समय ऐसा नहीं हुआ था जो अभी हो रहा है। इसीलिए ये सम्मेलन किया जा रहा है और ये सम्मेलन होते रहेगा।
तो क्या लगता है कि श्री बाबू को जाने के बाद आपका शोषण हो रहा है?
जी, पूरे सो, हम लोग को शोषित कहा जाता है, जबकि हम लोग पोषित हैं। हम लोग किसी भी जाति को कोई भी चीज से सहयोग करते हैं, न कि शोषित करते हैं, लेकिन वोट के चलते हम लोग को शोषित नाम रखा गया है।
शोषित नाम रखा गया। क्या कहिएगा, भूमिहार ब्राह्मण समाज से तो पूरी दुनिया सीखती है और आप कह रहे हैं कि अन्य जाति के मुकाबले हम भी कर रहे हैं।
सही बात है। सभी जाति के लोग पांच लोग बैठते हैं, सेल्फी लेके फोटो खींच के भेज देते हैं, ये वैश्य समाज का बैठक संपन्न हुआ, फलाने समाज का बैठक संपन्न हुआ। भूमिहार ब्राह्मण का भी जो है अब इसी ढंग का बैठक होता है, होगा और करना होगा। क्योंकि श्री बाबू के समय में ही एक बार लगता था कि भूमिहारों का या ब्राह्मणों का कुछ है, उसके बाद जो है तो गर्त में मिल गया।
तो उसको जगा जगाने का काम हम लोग कर रहे हैं।
जिला केसरी नाम से मशहूर है और कौन नहीं जानता है, परिचय के तो कोई मोहताज है नहीं। इतना बड़ा आयोजन कर रहे हैं, कितना लोग आ रहे हैं?
इसमें कोई अंदाज नहीं है। पचास हज़ार आएगा कि एक लाख आएगा, इसका कोई मुझे अंदाज नहीं है। लेकिन जिस तरह से मुझे मिला है हर जगह से, जबकि यूपी से भी और बिहार का तो कोई कोना बचेगा ही नहीं आने के लिए, ये भी है, हर जगह से आ रहा है। लेकिन एगो आंकड़ा लगाए हैं जो पचास हज़ार आदमी से कम नहीं जुटेगा। यहाँ जिस तरह से हमको संदेश मिल रहा है हर जगह से, इसलिए कि जब आशुतोष बाबू यहाँ समस्तीपुर आए तब उनकी भाषण सुन करके मैं उनसे प्रभावित हो गया और उनके साथ मैं उनके हाथों में हाथ मिला करके चाहते हैं जो उनका हाथ मैं कितना मज़बूत करूँ। ऐसे हमारे जिस तरह से श्री बाबू से लेकर के आज तक मैं तो देखते आ रहा हूँ, हम लोग तो श्री बाबू के टाइम में थे नहीं, लेकिन हर पार्टी में मैं गया, लेकिन आज तक के कोई जगह नहीं देता है बैठने के लिए। पूछता है जी इसको फुर्सत नहीं है अपना अथी में जो हमारे यहाँ सटा है, अपना मौ काम हो जाता है उसके बाद कौन किसको चिंता है। मैं तो इसका बहुत भोगा हूँ, लेकिन मैं आरपीएफ में था, मैं भी चौदह साल नौकरी करके मैं छोड़ दिया। उसके बाद यहाँ समाज का लोग मुझे पैक्स का अध्यक्ष बना करके आज तक रखे हुए हैं और लगता है जब मुझे, लेकिन मुझे कोई चीज़ का शौक नहीं है जो मुझे कोई पोस्ट मिले, मेरा जाति का सम्मान मिले, मैं इसी के लिए खड़ा हूँ। मेरे जाति का छोटा से बहुत गरीब लोग भी है जिसको कोई चीज मिल नहीं रहा है, इसीलिए कि उच्च जाति में आ गया। लोग कहते हैं ये भूमिहार है, इसका कौन चीज का, जबकि उसके पास दो कट्ठा ज़मीन है, खाने के लिए मुमताज है, उसको कोई मदद नहीं मिल रहा है सरकार से। सरकार ये देखता है अल्पसंख्यक करता है तो क्या मेरे मुझमें नहीं है अल्पसंख्यक? ज़मीन का ब्यौरा ले ले जो किस भूमिहार के पास कितना है और अदर कास्ट के पास कितना ज़मीन है, उसका तो मूल्यांकन करवे नहीं किए हैं।
क्या लगता है कि सरकार आपके साथ भेदभाव की रह, कर रही है?
भेदभाव हो रही है, ये देख रहा है, लोग बोल नहीं रहे हैं। जो अभी तक के ये जो मैंने शुरुआत किया हूँ, मेरा गाँव और समाज जितना भी है इलाका का, सब मुझे सहयोग कर रहा है। समाज का ये सहयोग से मैं इनका आशुतोष बाबू का मैं बहुत हार्दिक दिल से शुभकामना दूँगा जो वो आगे बढ़े और उनको हम आगे बढ़ाएँगे।
आप एक नौजवान युवा हैं वो AshutoshKumar, आप उनके पीछे इतना भाग रहे हैं। भूमिहार समाज के कई बड़े-बड़े नेता हैं, आप उन्हें उनका नाम तक नहीं लेते हैं।
है है, लेकिन उनकी भावना को मैं शिवसेना से एमएलए का चुनाव भी लड़ा हूँ सरायरंजन विधानसभा से, लेकिन लोग देखता है जरे ये लो कहीं कुछ कर न दे, ये आएगा, हम देख लिए हैं, सब कुछ लड़ाई लड़के देखे हुए हैं, लेकिन समाज को दूसरा कास्ट देखना नहीं पसंद करता है भूमिहार को, ये जान लीजिए। हम लोग कितना है यहाँ, बत्तीस दांत में एक जीभ है, एक लाइन से है यहाँ से वहां तक के, लेकिन है तो रहेंगे तो शेरे के तरह से रहेंगे, बटखारा बन के नहीं।
रहेंगे तो शेर बन के, बटखारा बन के नहीं रहेंगे।
नहीं रहे। हाँ, बीच में वो जैसे अजीत बाबू है, सुरेश शर्मा है, ये भी भूमिहार के थे नेता, लेकिन ये बीच में जाके चुपचाप बैठ गए, शुरुआत किए। मैं जहां भूमिहार का मीटिंग होगा उसमें मैं जाऊंगा, कोई भी हो जो कम कमजोर है, अच्छे हैं, हम जाएंगे। भूमिहार का मीटिंग होगा उसमें मैं जाऊंगा, जिस तरह से होगा, जो पैसा से हो, ताकत से हो, सब कुछ से मैं सहयोग करने के लिए तैयार हूँ। हम किसी भूमिहार को ही नहीं कहते हैं जो आपको वो नहीं है, लेकिन ये तो हमारे यहाँ आ रहे हैं, वो अपने कहे जो हम आपके यहाँ आएंगे तो आइए, आपका स्वागत है, जो भी आएगा मैं स्वागत करूंगा। भूमिहार जाति का कोई भी आएगा मैं स्वागत करूंगा।
AshutoshKumar में आप क्या देखते हैं?
देखते हैं जो उनका भावना जो है, जो भूमिहार को जगाइए उसको नहीं मिल रहा है। बहुत गरीब हमारे यहाँ का समाज का लोग है, उसको देखे। जो अमीर है वो तो खुद नहीं खोज रहा है, उसको क्या जरूरी है। आज देखते हैं इतना सब दिया हुआ है, भूमिहार का ही दिया हुआ। आज हमारे यहाँ जितना भी हरिजन से लेकर के जो भी बसा है, भूमिहार के जमीन पर हम लोग बसाए, आज वो हो गया मतलब जमीन वाला हो गया। अब वो पैसा खरीद के मेरा ही जमीन खरीद रहा है, तो हम ही ना दे रहे हैं उसको, तो हम तो उसको भगा नहीं रहे उसको तो। और हम ये करते हैं जो मेरे समाज में आया है तो इसको इज्जत दो।
आप नौजवान हैं और यहाँ जाति जाति का जो खेल खेला जाता है, कहाँ देखते हैं इसको? अगर जाति जाति का खेल होगा तो फिर बिहार कहाँ रहेगा?
देखिए, सबसे पहले तो हम जातिवाद को नहीं मानते, लेकिन अब जातिवाद को नहीं मानने और अपने जाति का पक्ष भी नहीं रखना, ये भी गलत बात है। हम लोग भूमिहार ब्राह्मण हैं और हम सभी एक हैं। और राजनीतिक स्तर पर हम लोगों को क्या किया जा रहा है, बंटवारा किया जा रहा है, हम लोगों को एकता को तोड़ा जा रहा है। ऐसे हम युवा होने के नाते जातिगत जो भेदभाव होना हो उसको नहीं मानना चाहिए, लेकिन अपने जाति का पक्ष भी रखना कोई गलत बात नहीं है। और हम सभी आदमी मिलकर इस मतलब जिले, राज्य, देश के जितने भी भूमिहार लोग हैं, ब्राह्मण लोग हैं, वो सभी अपना पक्ष रख रहे हैं और ये भी बताना चाह रहे हैं राजनीतिक पार्टी जो भी है उनको से हमारा भी समाज में अस्तित्व है और हम अपने समाज के अस्तित्व को बनाए रखना चाहें।
क्या नाम है आपका?
सतीश कुमार।
जैसा कि आप सुन रहे थे, सभी लोगों का अपना अपना कहना था कि अपना नेता किनको मानेंगे, व्यवस्था क्या है, लोग कितने आएंगे और आगे जो भी अपडेट होगा हम अपने चैनल के माध्यम से आज से लेकर के पूरे कल तक के प्रोग्राम को दिखाएंगे। आप बने रहे मेरे साथ। धन्यवाद।